Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी एग्ज़ाम की तैयारियाँ भी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम हिस्ट्री की CLASS -12 करने वाले हैं। लास्ट सेशन में हमने मौर्य वंश किया था, लेकिन वो कंप्लीट नहीं हुआ था, तो आज हम मौर्य वंश कंप्लीट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मौर्य वंश शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने अशोक के बारे में जो है लास्ट सेशन में पढ़ा था, तो उसी को ही हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तो ये सम्राट अशोक की इमेज है, आप देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि अशोक की माता का नाम। तो फ्रेंड्स, अशोक की माता का नाम क्या था? शुभ धरांगी उनकी माता का नाम था, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अशोक के पुत्र का नाम, तो फ्रेंड्स अशोक के पुत्र का नाम क्या था? महेंद्र, और उनकी पुत्री का नाम क्या था? संगमित्रा। महेंद्र और संगमित्रा इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है कि अशोक ने श्रीलंका में बौद्ध धर्म के प्रचार को किसे भेजा था? तो फ्रेंड्स, अशोक ने श्रीलंका में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने पुत्र और अपनी पुत्री महेंद्र और संगमित्रा को भेजा था, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में शिलालेख का प्रचलन कौन शुरू करता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, पिछले एग्जाम में पूछा गया है ये क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, भारत में शिलालेख, देखो शिलालेख का प्रचलन तो किसने शुरू किया था? अशोक ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक के शिलालेख की लिपि कौन-कौन सी लिपि में उन्होंने अपने शिलालेख लिखे हैं? तो फ्रेंड्स मेनली चार लिपियों में अशोक ने अपने शिलालेख लिखे थे, ठीक है। तो वो चार लिपियां कौन सी थी? पहली है ग्रीक लिपि, दूसरी है अरमाइक लिपि, तीसरी है खरोष्टी और चौथी है ब्राह्मी। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करते हैं ग्रीक लिपि और अरमाइक लिपि की, तो ये दोनों ही हमें अफगानिस्तान से मिली है, ठीक है। और खरोष्टी लिपि पाकिस्तान से है और ब्राह्मी लिपि कहाँ से मिली है? भारत के शिलालेखों में मिलती है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए कि चार लिपियां कौन-कौन सी थी जिसका प्रयोग अशोक ने अपने शिलालेख में किया था, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कि अशोक के शिलालेखों को की खोज, सॉरी, की खोज सबसे पहले कौन करता है? तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि अशोक के शिलालेख की खोज सबसे पहले किसने की थी, तो वो की थी पाद्रेटी फेंथेलर ने की थी। और कब की थी? 1750 ईस्वी में उन्होंने की थी, ठीक है। दोबारा रिपीट कर रही हूँ कि अशोक के शिलालेख की खोज सबसे पहले कौन करते हैं, तो वो करते हैं पाद्रेटी फेंथेलर। और कब की थी?
1750 में की थी। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले एग्जाम में पूछा गया है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट बात करेंगे अशोक के शिलालेख कितने हैं। तो फ्रेंड्स अशोक के द्वारा कितने शिलालेख लिखे गए थे? तो टोटल 14 शिलालेख अशोक के द्वारा लिखे गए थे, ठीक है। और वहीं हम बात करेंगे स्तंभ लेख, तो स्तंभ लेख कितने लिखे थे उन्होंने? सात। तो स, स से सात और स से स्तंभ, ठीक है, इस तरह से याद कर लेना, एस एस, ठीक है, S for seven and S for स्तंभ। तो स्तंभ लेख थे सात और शिलालेख कितने थे? शिलालेख थे फोर्टीन, सेवन के डबल, ठीक है, सेवन इंटू टू, तो फोर्टीन शिलालेख थे। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे कि अशोक के शिलालेख को पढ़ने में सबसे पहले सफलता किसने पाई थी? तो फ्रेंड्स अशोक के जो शिलालेख थे उनको पढ़ने में सबसे पहले सफल कौन हुए थे? जेम्स प्रिंसेप, ठीक है। कब हुए थे ये? 1837 में उन्होंने सफलता पाई थी अशोक के शिलालेखों को पढ़ने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अशोक के स्तंभ लेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो फ्रेंड्स मैंने आपको बताया कि सात स्तंभ लेख थे, कौन सी लिपि में लिखे गए हैं? ब्राह्मी लिपि में। देखो अब जो हमारे अभिलेख थे उनकी तो हमने बात कर ली कि कौन कौन सी लिपि में, लेकिन जो स्तंभ लेख हैं वो किस लिपि में लिखे गए हैं? ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना है आपको। जो अभिलेख थे वो चार लिपि में लिखे गए थे और जो स्तंभ लेख है वो केवल ब्राह्मी लिपि में लिखे गए थे। नेक्स्ट है कि कौशाम्बी अभिलेख को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स कौशाम्बी अभिलेख को क्या कहा जाता है? रानी के अभिलेख के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है कि अशोक का सबसे छोटा स्तंभ लेख, तो सबसे छोटा स्तंभ लेख कौन सा है? रूमीदेई अभिलेख जो है अशोक का सबसे छोटा स्तंभ लेख है। नेक्स्ट बात करेंगे अशोक का सबसे लंबा स्तंभ लेख अभिलेख कौन सा है? सॉरी, अशोक का सबसे लंबा अभिलेख कौन सा है? सेवंथवा जो है, सातवां जो अभिलेख है अशोक का सबसे लंबा अभिलेख है। नेक्स्ट बात करेंगे कि अशोक का शेर ए कुन्हा अभिलेख किस लिपि में लिखा गया है? तो फ्रेंड्स अशोक के द्वारा जो अभिलेख लिखा गया, कई बार ये भी पूछ सकते हैं कि शेर ए कुन्हा अभिलेख किसने लिखा है, तो आपको पता होना चाहिए कि अशोक ने लिखा है, ठीक है। अब हम यहाँ पे ये बात कर रहे हैं कि किस लिपि में लिखा गया है, तो ये ग्रीक लिपि और अरमाइक लिपि में लिखा गया है शेर ए कुन्हा अभिलेख, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट बात करते हैं कि अशोक ने अपने 99 भाइयों की हत्या की थी। देखिए फ्रेंड्स पिछली वीडियो में हमने ये बताया था कि उन्होंने अपने 99 भाइयों की हत्या की थी और उसके बाद वो राजगद्दी पर बैठे थे। तो 99 भाइयों की हत्या की, तो इसका जो प्रमाण है, इसका प्रूफ हमें कहाँ से मिलता है? तो इसका फ्रेंड्स प्रूफ हमें सिहली से मिलता है। नेक्स्ट बात करेंगे कि अभिलेखों में अशोक को क्या कहते हैं। तो फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पिछले एग्जाम में आया हुआ है, कई एग्जाम में पूछा गया है ये क्वेश्चन। तो अभिलेखों में अशोक को क्या कहा गया है? देवनाम प्रिय या देवनाम दर्शी, दोनों में से ऑप्शन में कुछ भी दिया जा सकता है, ठीक है। तो क्या कहा गया है अशोक को अभिलेखों में? देवनाम प्रिय और देवनाम दर्शी।
नेक्स्ट बात करेंगे कि श्रीनगर की स्थापना कौन करता है। तो फ्रेंड्स श्रीनगर की स्थापना किसने की थी? अशोक ने की थी। नेक्स्ट है कि अशोक का नाम अशोक मौर्य कहाँ मिलता है? तो फ्रेंड्स अशोक का नाम अशोक मौर्य कहाँ मिलता है? तो गिरनार अभिलेख, वेरी इंपॉर्टेंट अभिलेख फ्रेंड्स। तो किस अभिलेख में उनका नाम अशोक मौर्य लिखा गया है? तो वो उनका अभिलेख था गिरनार अभिलेख। नेक्स्ट बात करेंगे कि अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया तो वहाँ राजा था। फ्रेंड्स जब अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया तो उस समय वहाँ का राजा कौन था? तो वहाँ का राजा कौन था? नंद राज वहाँ का राजा था। नेक्स्ट बात करेंगे कि अशोक के समय कलिंग क्यों फेमस था? तो फ्रेंड्स कलिंग क्यों फेमस था? तो कलिंग फेमस था हाथियों के इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए, ठीक है। पता होना चाहिए आपको कि कलिंग क्यों फेमस था, तो हाथियों के इंपोर्ट और एक्सपोर्ट वहाँ से किया जाता था, इसलिए कलिंग बहुत ही फेमस था अशोक के समय में। नेक्स्ट है कि अशोक के समय कलिंग की राजधानी, तो फ्रेंड्स उस समय कलिंग की राजधानी क्या थी? तोसली थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले एग्जाम में पूछा गया है। नेपाल में बौद्ध धर्म का प्रचार कौन करता है? तो फ्रेंड्स नेपाल में बौद्ध धर्म का प्रचार कौन करते हैं? अशोक करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि अशोक नेपाल में कौन सा नगर बसाते हैं? तो फ्रेंड्स अशोक के द्वारा नेपाल में कौन सा नगर बसाया गया था? तो ललित पत्तनम जो नगर है वो अशोक ने बसाया था, कहाँ पर? नेपाल में। नेक्स्ट है कि अशोक चक्र में कितनी तीलियां हैं? तो अशोक चक्र में कितनी तीलियां हैं? चौबीस, ट्वेंटी फोर तीलियां हैं। नेक्स्ट बात करेंगे कि कलिंग युद्ध के बाद अशोक भेरी घोष धर्म को छोड़कर कौन सा धर्म अपनाते हैं? तो फ्रेंड्स कलिंग का जब युद्ध हुआ उससे पहले क्या है, अशोक भेरी घोष धर्म को अपनाते थे, लेकिन इस युद्ध के बाद उन्होंने क्या किया, इस धर्म को त्याग दिया और उसके बाद कौन सा धर्म अपनाया? तो धम्म घोष, ठीक है। धम्म घोष का मतलब क्या है कि सभी धर्मों को एक समान मानना, ठीक है, सभी धर्मों को एक समान मानना। तो कौन सा धर्म अपनाया? धम्म घोष। नेक्स्ट है कि अशोक की कर नीति की जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? तो फ्रेंड्स अशोक की जो कर नीति थी, टैक्स, ठीक है, टैक्स नीति थी, उसकी हमें जानकारी रूमीदेई अभिलेख से मिलती है और रूमीदेई सबसे छोटा अभिलेख भी था, ठीक है। नेक्स्ट है कि बौद्ध धर्म से पहले अशोक किस धर्म को मानते थे? तो फ्रेंड्स बौद्ध धर्म से पहले अशोक किस धर्म को मानते थे? शैव धर्म को वो मानते थे, ठीक है। ये भी इम्पॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और फ्रेंड्स ये वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है कि अशोक की कर नीति, क्योंकि ये भी जो क्वेश्चन है वो पिछले एग्जाम में आया हुआ है, तो आपको दोनों ही याद रखने हैं। नेक्स्ट है कि अशोक के जीवन में सबसे अधिक प्रभाव किसका था? तो फ्रेंड्स अशोक के जीवन में सबसे अधिक प्रभाव किसका था? कारुवाकी, उनकी वाइफ का नाम था कारुवाकी, ठीक है। तो सबसे अधिक प्रभाव कारुवाकी का था अशोक के जीवन में।
नेक्स्ट बात करेंगे कारुवाकी और अशोक के पुत्र का नाम क्या था। तो फ्रेंड्स कारुवाकी और अशोक के पुत्र का नाम क्या था? तीवर। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट बात करेंगे कि नागदेवी किसकी पत्नी थी। तो फ्रेंड्स ये तो हमें पता ही है कि उस टाइम राजा महाराजाओं की काफ़ी वाइफ हुआ करती थी, तो उनकी वाइफ थी एक और नागदेवी। तो नागदेवी किसकी पत्नी थी? अशोक की। और फ्रेंड्स ये नागदेवी ही है जिनके बच्चे कौन थे? महेंद्र और संघमित्रा। ठीक है, ये दोनों किसके बच्चे थे? ये थे नागदेवी के। ठीक है, और महेंद्र और संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए। ठीक है, तो याद रखना है नागदेवी के बच्चे कौन थे? महेंद्र और संघमित्रा। ठीक है, कारुवाकी का कौन था? तीव्र था। नेक्स्ट है कि असंघमित्रा किसकी पत्नी थी? तो फ्रेंड्स असंधिमित्रा, सॉरी असंधिमित्रा भी अशोक की ही पत्नी थी। नेक्स्ट बात करेंगे कि मौर्य काल में साम्राज्य कितने प्रांतों में बटा था। तो फ्रेंड्स यहाँ बात कर रहे हैं हम मौर्य काल की। तो मौर्य काल में जो साम्राज्य है वो चार प्रांतों में बटा हुआ था। ठीक है, चार प्रांतों में। नेक्स्ट बात करेंगे कि इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये जो मैं आपको बताने वाली हूँ और पिछले एग्जाम्स में ये पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि अशोक ने हिमालय या हिमाचल में बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए किसको भेजा था? तो फ्रेंड्स उन्होंने मझियम को भेजा था हिमालय में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए। नेक्स्ट है कि अशोक ने महाराष्ट्र में, ठीक है फ्रेंड्स यहाँ पे बात हो रही है महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किसको भेजा था? तो महाधर्म रक्षित को भेजा था उन्होंने महाराष्ट्र में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए। तो ऐसे याद रख लेना कि महा महा महा, ठीक है, तो महाराष्ट्र महाधर्म रक्षित, तो दोनों में महा महा लगा हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे कि अशोक ने किस अभिलेख में पशु बलि की निंदा की है। तो फ्रेंड्स उनका जो पहला अभिलेख था उसमें अशोक ने क्या है, पशु बलि की निंदा की है। ठीक है, नेक्स्ट है कि अशोक ने कौन से शिलालेख में भेरी घोष की जगह धम्म घोष का वर्णन किया है? तो फ्रेंड्स अशोक ने चौथे, चौथे शिलालेख में जो है भेरी घोष की जगह धम्म घोष का वर्णन किया था। नेक्स्ट है कि अशोक ने कलिंग युद्ध का वर्णन कौन से शिलालेख में किया था? तो फ्रेंड्स अशोक ने जो है कलिंग युद्ध का जो वर्णन है वो कौन से शिलालेख में किया था? तो तेरहवां जो शिलालेख था उसमें किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ये क्वेश्चन भी पिछले एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं कि जो मौर्य वंश है वो कितना इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, हर क्वेश्चन को आपको बड़े ही ध्यान से पढ़ना है। और फ्रेंड्स मैंने डिटेल में आपको ये पढ़ाया है, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा अगर आप इसको डीपली स्टडी करेंगे। तो होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लग रही होगी फ्रेंड्स। तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करते हैं, अशोक ने किस शिलालेख में धार्मिक जीवन अपनाने की बात कही थी? तो फ्रेंड्स अशोक का कौन सा शिलालेख था जिन्होंने जिसमें उन्होंने धार्मिक जीवन अपनाने की बात कही थी? तो वो था चौदवा, फोर्टीन्थ शिलालेख, ठीक है। नेक्स्ट है कि चंद्रगुप्त मौर्य के लिए निम्न कुल, फ्रेंड्स चंद्रगुप्त मौर्य के लिए निम्न कुल शब्द का प्रयोग जो है किस किसमें हुआ था या कहाँ हुआ था, ठीक है। तो मुद्रा राक्षस में जो है चंद्रगुप्त मौर्य के लिए है निम्न कुल का शब्द प्रयोग हुआ था। और मुद्रा राक्षस किसके द्वारा लिखी गई है? तो Mudra Rakshas is written by Vishakh Dutt, ठीक है। कई बार ये भी क्वेश्चन आता है कि मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है, तो उसके लेखक हैं विशाख दत्त, ठीक है फ्रेंड्स। ये है चंद्रगुप्त मौर्य की इमेज हमने अटैच कर ली है, साथ ही में आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है कि मौर्य काल में एग्रोनोमोई किसे कहते हैं? तो फ्रेंड्स मौर्य काल में एग्रोनोमोई किसे कहा जाता था? तो सड़क निर्माण अधिकारी। फ्रेंड्स जो सड़क का निर्माण करने वाला अधिकारी था उसे क्या कहते थे? एग्रोनोमोई, ठीक है। नेक्स्ट है कि किस जैन ग्रंथ में चंद्रगुप्त ने जैन धर्म को अपना जैन धर्म को अपनाने का प्रमाण मिलता है? तो फ्रेंड्स चंद्रगुप्त के किस ग्रंथ में मिलता है? तो वो ये मिलता है परिश परिशिष्ट पर्व। परिशिष्ट पर्व में मिलता है कि जो चंद्रगुप्त हैं उन्होंने जैन धर्म को अपनाया था, ठीक है। और जो परिशिष्ट पर्व है वो किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखा है हेमचंद के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट बात करेंगे कि मौर्य साम्राज्य का राज कोषीय वर्ष कौन सा हुआ करता। तो फ्रेंड्स अब हम बात कर रहे हैं मौर्य साम्राज्य के राजकोषीय राजकोषीय ईयर जो उनका हुआ करता था जुलाई, ठीक है, जिसे आषाढ़ भी कहा जाता है, ठीक है। तो जुलाई भी ऑप्शन में हो सकता है, आषाढ़ भी हो सकता है, तो दोनों ही आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कि अर्थशास्त्र में चर किसे कहते थे। तो फ्रेंड्स अर्थशास्त्र में चर किसे कहा जाता था? जासूस को जो है चर कहा जाता था। किसे? जासूस को। देखो ऐसे याद रख लेना, जासूस, जासूस को और क्या कहते हैं? गुप्तचर, गुप्तचर भी कहते हैं ना, तो चर, ठीक है, गुप्त काट लो और चर रह गया, तो इस तरह से इसे याद कर लेना। नेक्स्ट है कि अशोक के समय में प्रांतों की संख्या कितनी थी। देखो फ्रेंड्स पहले हमने बात की थी कि मौर्य काल में, तो मौर्य काल में थे चार मेनली प्रांत, लेकिन अब बात कर रहे हैं अशोक, तो अशोक के समय में पांच प्रांत हो गए थे। देखो पहले थे चार प्रांत, लेकिन अशोक के टाइम में पांच हो गए थे। तो अगर मौर्य काल पूछा जाए तो उसमें थे चार, लेकिन अशोक के टाइम में पूछा जाए तो उसमें है पाँच, ठीक है। अब है कि उस समय प्रांतों को क्या कहा जाता था, तो प्रांतों को क्या कहते थे? चक्कर कहते थे, ठीक है। याद रखना है कि प्रांतों को उस समय क्या कहते थे? चक्कर कहते थे।
नेक्स्ट बात करेंगे कि प्रांतों के मुखिया को क्या कहते थे। तो फ्रेंड्स जो प्रांतों के मुखिया थे उन्हें क्या कहते थे? कुमार भी कहा जाता था, आर्यपुत्र भी कहा जाता था और राष्ट्रिक भी कहा जाता था। तीनों में से कोई भी ऑप्शन में आपको दिया जा सकता है। तो याद रखना है कि प्रांतों के मुखिया को कहते थे क्या? कुमार, आर्यपुत्र या राष्ट्रिक, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे कि मौर्य काल में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई क्या थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये, ठीक है। तो मौर्य काल में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई को क्या कहते थे? ग्राम या ग्रामिक कहते थे। और फ्रेंड्स कई एग्जाम में ना गोम्पा भी लिखा गया है, गोम्पा, तो याद रखना है आपको, ठीक है। तो कहीं भी ग्राम दिया हो, ग्रामिक या गोम्पा दिया हो तो टिक लगा देना उसमें, ठीक है। ये क्या है? मौर्य काल में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई। नेक्स्ट बात करते हैं कि मौर्य काल में बिक्री कर कितना था। तो फ्रेंड्स मौर्य काल में जो है बिक्री कर कितना था? वन बाय टेन, ठीक है, वन बाय टेन था बिक्री कर। अब बात करते हैं अर्थशास्त्र में गुप्तचर को क्या कहते थे। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले एग्जाम में पूछा गया है। तो फ्रेंड्स अर्थशास्त्र की बात हो रही है यहाँ पे, तो अर्थशास्त्र में गुप्तचर को क्या कहा गया है? गुण पुरुष कहा गया है। क्या कहा गया है? गुण पुरुष। ऐसे याद रखना, ग से गुप्तचर और ग से गुण पुरुष, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे कि मौर्य काल में चीफ जस्टिस को क्या कहते थे। तो फ्रेंड्स मौर्य काल में चीफ जस्टिस को राजुक कहा जाता था। नेक्स्ट है कि सरकारी भूमि को क्या कहा जाता। तो फ्रेंड्स मौर्य काल में सरकारी भूमि को क्या कहते थे? सीता भूमि कहते थे। नेक्स्ट है कि बिना वर्षा के भी जहाँ अच्छी फसल होती थी, ठीक है, तो उस भूमि को क्या कहते थे? देखो वहाँ पे बारिश नहीं हो रही लेकिन फिर भी वहाँ पे अच्छी फसल हो रही है, तो ऐसी भूमि को अदेव मात्रिक कहा जाता था। क्या कहा जाता था? अदेव मात्रिक, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे कि वैश्यावृत्ति को अपनाने वाली महिला को क्या कहते थे। तो फ्रेंड्स जो महिलाएं वैश्यावृत्ति को अपनाती थी उसे क्या कहते थे? रूपा जीवा के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है कि सांची कला किस मूर्ति कला को का मिश्रण है। तो फ्रेंड्स सांची कला जो है वो है बौद्ध कला का मिश्रण, इंपॉर्टेंट है। सांची कला किस मूर्ति कला का मिश्रण है? तो सांची कला है बौद्ध कला का मिश्रण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी पिछले एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है कि वह कौन सा स्तंभ लेख है जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। तो फ्रेंड्स वो कौन सा स्तंभ लेख है? तो वो है भ्रामरू स्तंभ लेख। भ्रामरू स्तंभ लेख में अशोक ने क्या है, अपने आप को मगध का सम्राट बताया था। नेक्स्ट बात करेंगे कि उत्तराखंड में अशोक के शिलालेख कहाँ हैं। तो फ्रेंड्स उत्तराखंड में कलसी नामक जगह पर क्या है, अशोक के शिलालेख पाए गए हैं।
नेक्स्ट है कि सांची स्तूप कौन बनवाता है? तो सांची स्तूप किसने बनवाया था? अशोक ने ही बनवाया था। नेक्स्ट है कि अशोक के समय दक्षिण भारत में कौन सी लिपि का प्रयोग होता था? तो फ्रेंड्स उस समय दक्षिण भारत में ब्राह्मी लिपि का प्रयोग होता था। नेक्स्ट है कि विरटी क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विरटी क्या है फ्रेंड्स? मौर्यकालीन बेगार प्रथा है विरटी। नेक्स्ट है कि मौर्य वंश का अंतिम राजा। तो फ्रेंड्स मौर्य वंश का अंतिम राजा कौन था? वृहद रथ था मौर्य वंश का अंतिम राजा। इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए आपको पहला और अंतिम राजा मैं हमेशा ही बोलती हूँ अपनी वीडियो में, ठीक है। तो नेक्स्ट है कि प्रयाग स्तंभ लेख कहाँ पर था? तो फ्रेंड्स प्रयाग स्तंभ लेख कहाँ पर था? कौशाम्बी में, ठीक है, कौशाम्बी में है प्रयाग स्तंभ लेख। नेक्स्ट है कि प्रयाग स्तंभ लेख को इलाहाबाद कौन लेकर गया था? तो फ्रेंड्स प्रयाग स्तंभ लेख को इलाहाबाद कौन लेकर गया था? अकबर, ठीक है, तो अकबर लेके गए थे प्रयाग स्तंभ लेख को कहाँ? इलाहाबाद। नेक्स्ट है कि अशोक के स्तंभ लेख दिल्ली टोपरा कौन लेकर गया था? तो फ्रेंड्स अशोक के स्तंभ लेख दिल्ली टोपरा कौन लेकर गया था? फिरोज शाह तुगलक। ये भी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, कि अशोक के जो स्तंभ लेख है उसे दिल्ली टोपरा कौन लेकर गया था। नेक्स्ट बात करेंगे कि रामपुरवा स्तंभ लेख कहाँ है? तो फ्रेंड्स रामपुरवा है ये पूर्वा, ठीक है, तो रामपुरवा स्तंभ लेख कहाँ है? बिहार के चंपारण में है, ठीक है। नेक्स्ट है कि लोरिया अरेराज, लोरिया अरेराज स्तंभ लेख भी कहाँ है? बिहार में है। और अगर हम बात करें लोरिया नंदगढ़ स्तंभ लेख तो ये भी है बिहार में, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे कि मौर्य काल में फॉरेस्ट ऑफिसर को क्या कहते थे? तो फ्रेंड्स मौर्य काल में फॉरेस्ट ऑफिसर को क्या कहा जाता था? आटविक कहा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट है कि मौर्य काल में राज्य कोष का ब्यौरा, फ्रेंड्स राज्य कोष, ठीक है, मतलब जितना भी जो धन इकट्ठा होता था राज्य कोष में, ट्रेजरी बोल सकते हैं आप कोष को, तो उससे क्या कहते थे, जो उसका ब्यौरा रखते थे समाहर्ता उसे कहते, ठीक है, समाहर्ता, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। नेक्स्ट है कि मौर्य शासन कितने वर्षों तक रहा? तो फ्रेंड्स मौर्य काल की अगर बात करें तो मौर्य शासन जो है कितने वर्षों तक रहा था? 137। तो 137 ईयर्स तक रा, राज किया था किसने? मौर्य शासन ने, मौर्य शासकों ने, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे बृहद्रथ की हत्या कौन करता है? तो मैंने अभी आपको बताया कि बृहद्रथ कौन था, मौर्यकालीन का अंतिम राजा था, ठीक है। तो उसकी हत्या किसने की थी? पुष्यमित्र शुंग ने की थी, ठीक है। तो क्या हुआ, बृहद्रथ अंतिम राजा था मौर्य काल का, तो उसकी हत्या कर ली पुष्यमित्र शुंग ने। तो इसके बाद कौन सा वंश आएगा? तो शुंग वंश की हम बात करेंगे इसके बाद, ठीक है।
तो नेक्स्ट है कि अशोक के प्रधानमंत्री का नाम क्या था? तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें अशोक के प्रधानमंत्री तो उसका नाम था राधा गुप्त, ठीक है, राधा गुप्त था अशोक के प्रधानमंत्री का नाम। नेक्स्ट है कि मौर्य वंश का राजकीय प्रतीक क्या था? तो फ्रेंड्स मौर्य वंश का जो राज्य प्रतीक था वो क्या है? मोर, मोर था, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें कि अशोक के अधिकांश अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? तो फ्रेंड्स अधिकांश अभिलेख मैंने आपको बताया कि चार लिपि में लिखे गए थे उनके अभिलेख, ठीक है। वो चार लिपियां कौन सी थी? खरोष्टी, अरमाइक, ग्रीक और ब्राह्मी। लेकिन उनके ज़्यादातर अभिलेख जो हैं ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है मौर्य काल। मौर्य काल में दूरी नापने की इकाई को क्या कहते थे? फ्रेंड्स अगर दूरी को नापना है, डिस्टेंस मेजर करना है, तो उसको मेजर करने की जो इंस्ट्रूमेंट कह सकते हैं आप या इकाई कह सकते हैं, तो क्या था? दस सेंटेडिया, टेन सेंटेडिया उसको कहते थे, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए आपको। नेक्स्ट है कि पाटलिपुत्र में चंद्रगुप्त का महल किसका बना था? तो फ्रेंड्स पाटलिपुत्र में क्या है, चंद्रगुप्त का महल बना हुआ था, तो वो किसका बना था? तो फ्रेंड्स लकड़ी का महल था वो, कहाँ था? पाटलिपुत्र में। नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है और आज का लास्ट क्वेश्चन भी हमारा यही है, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन क्या है कि अशोक ने किस स्तंभ में लेख में लिखा है कि सभी मनुष्य मेरे बच्चे हैं, ठीक है। तो कौन सा स्तंभ लेख था उनका? पृथक कलिंग शिलालेख में लिखा है उन्होंने कि सभी जो मनुष्य है वो मेरे बच्चे हैं, ठीक है। तो इसी के साथ फ्रेंड्स जो मौर्य वंश था वो समाप्त होता है और कल हम करेंगे शुंग वंश, ठीक है। शुंग वंश या इसे ब्राह्मण वंश भी कहा जाता है, ठीक है। तो शुंग वंश की स्थापना किसने की थी? पुष्यमित्र शुंग ने। कैसे? क्योंकि बृहद्रथ को किसने मारा था? पुष्यमित्र शुंग ने उन्हें मारा था। तो उसकी स्थापना किसने की? तो शुंग वंश की स्थापना हुई किसके द्वारा? पुष्यमित्र शुंग के द्वारा। तो ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो होपफुली फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो जो है पसंद आई होगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है मिलती रहे। और फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मेंशन किया है, तो आप लिंक पर जाकर मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो thank you friends, thank you for watching my video and all the best for your next exams.